वाईगुर्ची का खालसा वाईगुर्ची की फते गुर्मत एलिमेंटरी कोर्स वुस्तक दूसरी पाई जीवा जी सिख तरम हरेक जीवनू सुखी जीवन गुजारन लई अकाल पुरक्ते हुकम विचलन लई प्रेर्दा है पर हुकम की है प्रबुदे बनाए अटल नियम जिवे के सूरज, चल, रात, दिन, मौसम, हवा, आदी हुकम विच्च या नियमा अंसार ही लगातार संसार्दी सिवा कर रहे हैं इत्यास विच इस सबंदी अनेका साख्या मिल दिया हन जिरा विच गुरु साइब जी ने सिखानू हुकम दी गल समझाई है इत्यास अंदर पाई जीवा जीदा जीवन मिल दा है पाई जीवा जी अते उस्दी सुपत्नी जीवई पेंड खडूर सैप्तों तेन मिल दी दूरी ते रंदे सान। पाई जीवा जी गुरु कार विच सेवा कर दे सान। अते जीवई आपणे कार गुरु दे लंगर लई खिचणी त्यार कर दी सी। पाई जीवा जी करो खिचणी लेके गुरु दे लंगर लई जान्दे सन एक वारी सारी रात हनेरी चल दी रहे। जीवई परमात्मा ग्यर्दास कर दी रहे के हनेरी रुख जावे ते ओ खिचणी त्यार कर सके। उदर स्वेरे पाई जीवा जी ने गुरु अंगत सैब जी नो बेंति किती पाच्छा बक्षिश करो के हनेरी रुख जावे ता जो मैं कार जाके लंगर लई खिचणी ले आवा। गुरु अंगत सैब जी ने समझाया पाई जीवया तुसे हनेरी बांद करन ले आगते हो एह हनेरी ता अकाल पुरकते हुकम विच चल दी है। कई तरह दे जीव सब आदी नो खाना मिलता है। कि तो चांदा है कि हनेरी रुख आके उना जीवा नो खुराक तो वांजा कर दिता जावे। परमात्मा जो कुछ भी करदा है वो साड़े सब दे पले ले करदा है। सब कुछ उस अकाल पुरकते हुकम विच चुनदा है। जो इंसान परमात्मा दी रजावे चल दे हन ओ अपणिया मनो कामनावा तर त्यान नहीं कर दे। ओ अपणा आप अकाल पुरकते अरपन कर दे हन। पाव मन अते तन करके परमात्मा दे दित्ते हर दुख सुख सवकार कर दे हन। अते आपणा आपणा आपणी होम में नुखातम कर लेंदे हन। जदो मेर तेरदा शंका मिट जानदा है ता जीव अकाल पुरकनल इक मिक हो जानदा है। परमात्मा दे दित्ते पदारत दुख सुख समें इकको जय लग दे हन। इसलिए परमात्मा ने हुकम नू पश्चान के ही प्रभू नू समझ सकीदा है। जेडे जीव प्रभू दे हुकम नू नहीं जान दे आपनी मत अंसार चल दे हन। ओ हमेशा दुख अते कलेश विच जीवन बतीत कर दे हन। ऐसा अग्यानी जीव हर चीज नू आपनी जान के मो प्यार पंदा है अते उस दा हंकार करता है। अते परमात्मा तो दूर चला जान दा है। जीव अते परमात्मा दा रिष्टा ता प्यो ते पुत वला है। जिथे प्यो पुत्तर दा सुभा ना मिले उस कार विच हमेशा कलेश रन दा है। अते जीवन फिक्का अते बे स्वादला हो जान दा है। परमात्मा साड़ा पिता है ते असी सारे उस्दे बच्चे हां जे कर आपड़े पिता परमात्मा दे हुकम विच रह के गुजारा करियें ता ही खुशी मिल दी है अकाल पुरक दे सुवा अंसार आपडा सुवा बनाना ही अकाल पुरक दे हुकम नू मनना है इस तरह पाई जीवा ते उस्था परवार गुरु अंगत साहिब जीतो सिख्या लेके आपड़ा जीवन होर वदिया टांगनल बतीत करन लगे। वाईकुर्चीक का खालसा वाईकुर्चीक की फते पाई पारोजी पाई पारोजी डल्ला नगरते रैन वले गुरु कारदे शर्दावान सिक्सान आप जीदा जीवन गुरु आशियन सार सी आप जीदे चंगे जीवननू देख द्या आप जीनू गुरु कारवलो परम्हांस पद्वी दित्ती गई सी, आप पड़े सिद्गी ते द्रड इरादे वले सिख सन, कोड स्वारी दा बहुत शोंक रख दे सन, ते पूरी तरा निपुन्वी सन, नित्ता प्रती गुरुकार दर्शनली आउंदे सन, चक्खड होवे, मीहनेरी होवे, नेम नाल गुरु दर्बा जान दे सन, गुरु कारनल ऐसा प्रेंट सी, के वग्दे दर्या विच्चो भी कोड स्मेत पार कर जान दे सन, आप जीदे करनी वाले जीवन करके संगत वीच भी आप जीदा बड़ा मान सतकार सी, एक वारी पाई पारो जी, गुरु अंगत सेब्डू बेंती करन लगे, प गुरु अंगत साहिब जी ने फुर्माया, पाई पारो जी, आज तो आलो हंस दी विचारदस दे हां, हंस समुंदर दे या चीला दे आसपास अप्रा टिकाना रख दे हां, ते सुच्चे मोती चुग दे हां, कुद्रत ने इनानो ऐसी ताकत बक्षी है, के हंस आपणी दुद्ध अते पाड़ी वक कर लेंदा है, ते दुद्ध पी जानदा है, ते पाड़ी दा त्याग करता है, गुरु दा शबद हीरे अते मोती हन, जो जीव इस शबद नो सुण के मन के विचार करता है, अते इस तो जो ग्यान हासल करता है, ओ ग्यान हंस दी चुंज वरग जिव इस गुरु शबद दे ज्ञान रही आत्मा ते स्रीर दे पेधनू वक्ष करके समझ सकता है। जीव ने परमात्मा दे गुर्णी कठे करके आत्मक जीवन बनाना है। गुरु शबद दे ज्ञान तो बिना जीव स्रीर नो सब कुछ समझ दा है ते इसे स्रीर नो पालन दी खातर बुरे करम भी करदा है। इस तरह बुरे करम करदा होया विकारा विच पास जानदा है। स्रीर दे दुख मुश्कला नो देखके ओ दुखी हुंदा है। जीव नो गुरु शबद दे ज्ञान रही स्रीर अत्यात्मा दी समझ आ जानदी है। उस समय स्रीर दुख सुकतो उपर उठके सैज मारग नो प्रापत करदा है। ऐसे जीव परमहांस दी पद्वी प्रापत करदे है। जो गुरु शबद दे ज्ञान रही विचार करके आपने आपनो स्रीर तो वक समझे ओ ही परमहांस है। इस तरह गुरु जी दे सिख्या प्रापत करके पाई पारो जी आप भी परमहांस दी पद्वी नो प्रापत होये। अते आपने परवार ते होर लुकाई नो सिख़्ी दे राते पाया। गुर्णानक साहिब जित्थे जित्थे गए साइन उत्थे उना ने संकता काईम कीतियां ता जो एक नवा नरोया समाज सिर्जिया जा सके। गुरु अमर दास जी दे समय विच सिख़्ी दा परचार बड़ी तेजी नाल दूर दुराड़े लाक्या तक हो चुक्या सी। परचार दी एक सारता एक रूपता तेवादे लई गुरु अंगज साहिब जी ने इस कामनों बहुती जत्थे बंदक शकल विच संगठन करन्दा निश्चा कीता। गुरु जी ने वाक्वा की लाक्या विच जीवन अते करनी वाले खास गुर्सिक खानू जो सिख़्ी दे ग्यान नल पर पूर सान जत्थे बंदक टांग नाल सिख़्ी परचार करन ने लाए। इस कामले बाई मन्जियां अते बोविंजा पीड़े वी काईम कीते। मन्जिधार एक कतनी ते करनी वाला गुर्मत ज्यान नल पर पूर गुर्सिक हुन्दा सी। जो गुरु जी वालो दित्ते गए इलाके वीच परचार दा मजबूत केंदर बना के सिख़्ी दा संदेश दिन्दा सी। सब मन्जिधारा नू गुरों मर्दास जी आप लाम दे सन। ए मन्जियां इस तरह अपने अपने इलाके दे मुख सेंटर सन। मन्जिधारा देशा हाइक गेंदरा नू पीडेदार क्या जान्दा सी। इना सेंटरा वीच गुर्बानी सिधानता दा खुला परचार हुन्दा सी। ते सिख जीवन जुकती सिखान दा पूरा परबंध हुन्दा सी। सिखे मारग नू समझाउन ते अमल विच ले आउनले साब परचारक बड़े उच्छा नाल कालना काल दे सन। लोका विच सिखे सबंदी पैस अकणवाले साब पूलेखे इना थामा ते दूर कीते जान्दे सन। दूर दुराडे गुर सिखानू इना केंद्रा राही सिखी सिदान्ता ते सिखी रो रितानू निरोल और खालस रखन लई मदद मिल दी सी। इना केंद्रा कारण अनमत्ती लोक गुर्बानी विच रल गड पैदा करन्दा हिया नहीं कर सक दे सन। मंजीदार इलाके दियां संकता समेथ साल विच कटो कट दो मोक्यां ते गोईंद्वाल साहिब गुरु जी दे दर्शना ले आंदे सन। सिखी जिदान्ता स्वंदी पाए साब पुलेख्यां ते शंक्यानू गुरुमर्दास साहिब जी को लो निविरत क्रौन दे सन। तो ही अपड़े अपड़े इलाक्या विच पेश आ रहेयां ओकड़ानू निप्टाण लई गुरुजी पासो रह नुबाई हासल कर दे सन। सुभावेक है के इस परकार दी परचार मुहिम रही सिख्खी दी इकसारता एक रूपता निरोलता आदिक काईम रख दया होयां केवल मिल गोबा रो रीतां ते मिल गोबा विचारता रहा तो ही सिख कोमनू बचाण दी गल ही पूरी नहीं हुंदी सी बलके इस दाल समो मुखी परचार का वेच परचार कर लेई पारी उच्छा पैदा हुंदा सी पाई पारो जी नुवी एक मंजी दी बख्षिश किती गई सी पाई पारो जी दे नेक जीवन दी उधारण इस गल तो भी मिल दी है कि जो भी पाई साहिब दी संगत विच आया गुरु करदा होके रह गया जिवे के पाई अल्ला यार खाँ जो कि एक पिठाण सी अते कोडिया न वपार कर दे साहिब दिल्ली तो लहोर आंदे समय आप दा मिलाप पाई पारो जी नल हो गया पाई पारो जी दे सच्चे सुच्चे जीवन तो पठाण अल्ला यार खाँ इतना प्रभावित होया के ओ उत्थो सिद्धा ही गोईंदवाल तीसरे पाशा दे दर्बार विच जा पोंचया अते सिख़्ी तारण कीती पाई अल्ला यार खाँ इन्ने नेक जीवन वाले बढ़े के गुरु साहिब बलो मंजीदार यानी की परचारक थापपे गए इना दी राही अनेक का ही मुसल्मान सिख़्ी विच शामल होय इना दे खांदान वेच ही गुरु हर्गुबिन साहिब जीदा अनांद कारच होय अते पांच प्यारें दे मुखी पाई द्या सिंग जीवी इना दे खांदान वेचो ही साथ वाईकुजी का खलसा वाईकुजी की फते